HELLO EVERYONE, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। अब डरना नहीं है, अब सिर्फ और सिर्फ समझना है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा CARTESIAN PRODUCT OF SETS, relations, IMAGE, DOMAIN, RANGE और CODOMAIN। और साथ ही मैं आपको बता देता हूं class 12th की हम मैथमेटिक्स पढ़ रहे हैं जिसमें रिलेशंस एंड फंक्शंस वाला जो चैप्टर है वो चल रहा है। इसका पार्ट 1 कंप्लीट हो चुका है, ये है पार्ट 2। बिल्कुल बेसिक से हमने इसको स्टार्ट किया है। इसमें हम प्रैक्टिकली समझने वाले हैं। जैसे यहां पर आप देखिएगा पेन दिख रहा है और पेन का आपको IMAGE दिख रहा है, शैडो दिख रहा है। तो इसका मीनिंग ये निकला कि कहीं ना कहीं इसकी जो शैडो है वही इसकी IMAGE है। तो बात करेंगे यहां पर सेट की IMAGE क्या होती है, प्रैक्टिकली समझने वाले हैं, ध्यान से समझिए, बने रहिए अंत तक। अगर आप इसको अंत तक देखते हैं तो मुझे लगता है कि जीवन में भी आपको CARTESIAN PRODUCT OF SETS, relations, IMAGE, DOMAIN और RANGE और CODOMAIN में कभी भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो सबसे पहला पॉइंट यहां पर हम देखते हैं CARTESIAN PRODUCT OF SET। तो पहले हम समझते हैं कि प्रोडक्ट क्या होता है। तो प्रोडक्ट आप जानते हैं, प्रोडक्ट का साइन ये होता है, जब हम किसी चीज को मल्टीप्लीकेशन करते हैं तो सीधी सी बात है वो उसका दूसरे नंबर से क्या हो रहा होता है, प्रोडक्ट हो रहा होता है। तो बात करेंगे सबसे पहले पॉइंट की कि प्रोडक्ट कैसे होगा और CARTESIAN PRODUCT कैसे होगा। तो ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले देखिए हम यहां पर एक सेट लेते हैं। मान लीजिए मैंने यहां पर ए सेट लिया और ये जो सेट है ये कलर का सेट है। जैसे मान लीजिए मैं यहां पर रेड, रेड कलर ले लेता हूं और साथ के साथ ब्लू कलर ले लेता हूं। तो दो कलर मैंने यहां पर ले लिए और दूसरा सेट लिया मैंने यहां पर B, और B सेट में मैंने करा क्या कि यहां पर V, C और साथ के साथ S, ये तीन अल्फाबेट मैंने यहां पर ले लिए, तीन लेटर्स ले लिए। अब मैं यहां पर आपको बता देता हूं कि B जो है वो दिखाता है बैग को, जितने भी बैग होंगे वो बैग को दिखाएगा। C जो है वो दिखाता है यहां पर, अगर हम C की बात करें तो C जो है वो कोट को दिखाता है और S जो है वो शर्ट को दिखाता है। तो ध्यान से समझिए कि आप एक बात बताइए कि यहां पर जो रेड है वो रेड बैग हो सकता है, यहां पर कोट भी रेड हो सकता है और शर्ट भी रेड हो सकती है। तो कहीं ना कहीं अगर हम देखें तो रेड का बैग, मतलब बैग अगर रेड है तो बैग का रिलेशन रेड से बन सकता है और साथ के साथ कोट से बन सकता है और साथ के साथ शर्ट से बन सकता है। वैसे ही यहां पर बैग जो है ब्लू हो सकता है और कोट भी ब्लू हो सकता है और शर्ट भी ब्लू हो सकती है। तो कहीं ना कहीं अगर हम देखें तो इसके ग्रुप कैसे बन सकते हैं, तो ग्रुप कुछ इस तरीके से बन रहे होंगे। ध्यान से समझिए, जो रेड है उसका ग्रुप बन जाएगा किससे, बैग से, ठीक है। रेड जो है उसका ग्रुप बन जाएगा किससे, बैग से, तो मैं ऐसे लिख सकता हूं। और रेड का ही यहां पर ग्रुप बन सकता है किससे, कोट से, तो रेड के साथ मैं यहां पर कोट लिख सकता हूं या फिर सी लिख देता हूं। और फिर मैं रेड का ही ग्रुप बना रहा हूं किसके साथ, शर्ट के साथ, तो फिर मैं यहां पर एस लिख सकता हूं। और इसी तरीके से अगर हम ब्लू की बात करें तो यहां पर ब्लू बैग हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, तो ब्लू बैग है। और फिर यहां पर ब्लू कोट है तो सी लिख दूं मैं यहां पर, फिर यहां पर ब्लू शर्ट है तो मैं यहां पर शर्ट लिख दूं। अब आप यहां पर ध्यान से देखिए हो क्या रहा है, कहीं ना कहीं हमने रेड का क्रॉस मल्टीप्लिकेशन किया वी से, रेड का कोट से किया, सी से किया, रेड का हमने एस से किया, ब्लू का वी से, ब्लू का सी से, ब्लू का एस से, तो कहीं ना कहीं क्रॉस मल्टीप्लिकेशन हो रहा है। तो क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं कि भाई ए क्रॉस बी लिख सकता हूं मैं ऐसे, और जितने भी यहां पर ये ग्रुप्स बनी हैं इन सब ग्रुप्स को मैं यहां पर ब्रेसेस में दिखा सकता हूं। जैसे मान लीजिए मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं कि जितने भी ग्रुप्स हैं इन सब ग्रुप को मैं इक्वल में ए क्रॉस बी के इक्वल में लिख सकता हूं। तो ये बात तो आपको समझ में आ रही होगी बहुत अच्छे से। अब अगर हम आगे देखें तो आप यहां पर ध्यान से समझें कि हर एक वैल्यू का मल्टीप्लिकेशन हो रहा है, इसीलिए हमने यहां पर क्रॉस का यूज किया है। तो आप समझ गए होंगे कि प्रोडक्ट का मीनिंग क्या है, ठीक है, एक बात ये। और जब इस तरीके से प्रोडक्ट हो रहा हो तो इसी को कहते हैं हम कार्टेशियन। अब इससे हम क्या बना रहे हैं, पर्टिकुलर सेट्स बना रहे हैं, इसीलिए हम इसको बोल सकते हैं CARTESIAN PRODUCT OF SETS। तो इजीली आपको ये बात समझ में आई होगी। इसका एक एग्जाम्पल और हम ले लेते हैं, उससे और आपको बहुत अच्छे से ये चीज क्लियर हो जाएगी। जैसे मान लीजिए मैंने यहां पर दो सेट लिए हैं, जैसे मैं यहां पर दो सेट ले लेता हूं, एक सेट लिया मैंने यहां पर ए, और ए में जो वैल्यू रखी मैंने वो है ए वन और ए टू, और एक सेट लिया मैंने यहां पर बी, और बी में मैंने यहां पर जो वैल्यू रखी है वो है बी वन और बी टू और साथ के साथ बी थ्री। ऐसे मैंने तीन एलिमेंट यहां पर रखे हुए हैं, ध्यान से समझिएगा, यहां पर मैंने तीन एलिमेंट रखे हैं बी वन, बी टू और बी थ्री। अब मुझे इन दोनों का CARTESIAN PRODUCT निकालना है, तो CARTESIAN PRODUCT कैसे निकलेगा ध्यान से समझिए। मैंने आपको बताया ए क्रॉस बी करना, ए वन का किसके साथ करना है, बी वन के साथ, तो क्या मिलेगा आपको ए वन बी वन, ठीक है। आगे अगर आप ए वन का फिर बी टू के साथ करोगे तो ए वन फिर क्या मिलेगा आपको बी टू, फिर आगे आप ए वन का बी थ्री के साथ करोगे तो क्या मिलेगा ए वन बी थ्री। ऐसे ही आप ई टू ए टू का इसमें करोगे तो ए टू में क्या मिलेगा आपको ए टू बी वन, ऐसे ही ए टू और फिर आगे क्या मिलेगा आपको B two, A two B two और फिर ए टू बी थ्री मिलेगा। तो इस तरीके से ये हो जाएगा इसका CARTESIAN PRODUCT। तो कहीं ना कहीं प्रोडक्ट ही तो हुआ भाई, ए वन का पूरे ब्रैकेट में आपने मल्टीप्लाई करा, फिर ए टू का ये पूरे ब्रैकेट में मल्टीप्लाई करा, तो ऐसे तो हम प्रोडक्ट करते हैं, इसीलिए इसको CARTESIAN PRODUCT OF SETS कहते हैं। तो ध्यान रखिए, इजीली आप इसको कर सकते हैं। अगर आपको इसमें कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, कोई भी दिक्कत हो तो कमेंट करके बताइए। और साथ के साथ मैंने आपको बताया था कि मेरा जो नंबर है वो है nine seven five three eight six four eight three zero. अगर आपको लगती है कोई भी प्रॉब्लम तो आप मुझे व्हाट्सएप पर भी मैसेज करके अपना डाउट पूछ सकते हैं, विद इन आवर मैं आपको आंसर जरूर करूंगा।
अब हम कुछ चीजें यहाँ पर नोट करते हैं जो यहाँ पर मेन होंगी। जैसे अगर मैं आपको बताऊं कि यहाँ पर जो रिमार्क है वो जरूर लिख लेना। जैसे अगर हम बात करें पहले पॉइंट की, तो two ordered pairs are equal. कभी भी जो दो ऑर्डर्ड पेयर्स जो होंगे वो हमेशा इक्वल होंगे यदि उनका फर्स्ट एलिमेंट, जैसे मान लीजिए यहां पर ए वन जो है और बी वन, ये दोनों अगर सेम आ जाते हैं तो वो दोनों आपस में कैसे होंगे, इक्वल होंगे, मतलब उनको हमें एक बार ही लिखना है। एक पॉइंट तो ये हो गया। और नेक्स्ट पॉइंट में अगर मैं आपको बताऊं कि अगर हमारे पास तीन ग्रुप हैं यहां पर, ठीक है, तीन सेट हैं, जैसे मान लीजिए एक सेट ए है और अगला भी ए सेट है, फिर अगला भी ए सेट है, तो आप अगर तीन बार इसका क्रॉस प्रोडक्ट करते हैं तो इसको हम कहते हैं, इसको हम कहते हैं ऑर्डर्ड ट्रिपलेट, ठीक है, इसको हम कहते हैं ऑर्डर्ड ट्रिपलेट, याद रखना ये कहलाता है ऑर्डर्ड ट्रिपलेट। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट यहां पर रिमार्क थे। ये यहां पर एक तो आपको ये ध्यान रखना है कि इक्वल कब होते हैं, दूसरा ये कि ऑर्डर ट्रिपलेट कौन सा है, यहां पर ये है। तो हालांकि हम इसका यूज 11th क्लास में हमने किया है तो आपको वैसे याद भी होगा, और ये बेसिक्स हैं, ये कहीं ना कहीं आपको अभी आगे चैप्टर्स में मदद करने वाले हैं, इसीलिए हम इनको पढ़ रहे हैं। तो यहाँ पर CARTESIAN PRODUCT जो है वो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट की ओर, और अगला पॉइंट है हमारा रिलेशंस। तो रिलेशंस क्या होते हैं समझते हैं, ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले तो आपको मैं बता देता हूं कि हमारे जीवन में भी जैसे एक फैमिली है, उस फैमिली में भी कुछ ना कुछ रिलेशंस होते हैं। जैसे एक घर है, उस घर में फादर होंगे, मदर होंगी, यहां पर सन और डॉटर, ठीक है। तो यहां पर हम यहां पर टोटल मेंबर्स 4 ले लेते हैं। अब आप ध्यान से समझिएगा कि जो सन है, सन का रिलेशन होगा फादर के साथ, डॉटर का रिलेशन भी होगा फादर के साथ और मदर के साथ भी होगा। तो कहीं ना कहीं क्रॉस प्रोडक्ट हो रहा है कि नहीं हो रहा, ध्यान से समझिए। तो ये जो रिलेशन है, अब यहां पर ये भी क्या है, जैसे एक फैमिली के मेंबर्स हैं तो ये भी क्या बना रहा है, एक सेट बना रहा है, और आपस में इनका एक दूसरे से रिलेशन है, तो यही तो रिलेशन है। तो इसमें डरना क्या है, सीधी सी बात है, जो सेट होंगे वो सेट, जैसे मान लीजिए कोई नेचुरल नंबर का सेट है, उस सेट से अगर आप स्क्वायर करके उससे दूसरा रिलेशन स्थापित कर रहे हो तो कहीं ना कहीं हम ऐसा कह सकते हैं कि वो उससे रिलेशन रखता है। जैसे पर्टिकुलर हम आपको बता देते हैं कि दो पैरेलल लाइन है, जैसे मान लीजिए एक एल मैंने यहां पर ले ली और दूसरी लाइन ले ली है मैंने, मैंने यहां पर एम। अब ये इसका इससे रिलेशन क्या है कि ये दोनों लाइन हमेशा पैरेलल रहेंगी और कभी भी एक दूसरे को कट नहीं करेंगी, तो इसीलिए आपस में एक दूसरे से क्या हो गए, ये रिलेटिव हो गए, कनेक्टेड है, कहीं ना कहीं जुड़े हुए हैं और आपस में कभी भी एक दूसरे से कनेक्शन नहीं रखेंगे, तो ये अपना एक इनका रिलेशन बन गया। तो अब देखिए रिलेशंस में ही हम आगे अगर एग्जाम्पल में देखें तो यहां पर आप ध्यान से समझिए, मैंने यहां पर दो ग्रुप बना दिए हैं, एक पी हो गया है और एक क्यू हो गया है। ध्यान से समझिए, पी में जो एलिमेंट्स हैं वो ए बी सी हैं और यहां पर ए जो है दूसरा जो क्यू है, क्यू ग्रुप है, उसमें जो एलिमेंट है वो अली है, भानु है, बिनॉय है, चंद्रा है और दिव्या है। ध्यान से समझिए, अभी यहाँ पर होगा क्या कि दो सेट मैंने यहाँ पर लिए, एक पी लिया है और एक क्यू लिया है। अभी आप ध्यान से देखिए, जैसे अगर हम देखें तो ए फॉर अली होता है, लेकिन ए फॉर अली के बाद कोई दूसरा व्यक्ति ऐसा नहीं है जो ए लेटर से स्टार्ट हो रहा हो। फिर बी फॉर भानु है, बी फॉर बिनॉय है, तो देखिए दो हैं, तो यहाँ पर बी की जो इमेज बन रही है वो क्या भानु में बन रही है और साथ के साथ बिनॉय में बन रही है, ठीक है। फिर हम अगर सी लेटर की बात करें तो सिर्फ चंद्रा से बन रही है। दिव्या यहाँ पर अगर हम देखें तो इसका कोई भी लेटर ऐसा नहीं है जो, अ, सेट पी में हो जिसकी इमेज दिव्या बन रही हो, ठीक है। तो इस तरीके से हम यहाँ पर समझ सकते हैं कि यहाँ पर इनका जो ए का जो रिलेशन है वो सिर्फ अली से होगा, बी का जो रिलेशन होगा वो भानु से होगा, सी का जो रिलेशन होगा वो चंद्रा से होगा। बहुत अच्छे से आप ये बात समझ पाए होंगे। अगर हम पी का क्रॉस प्रोडक्ट करते हैं किसके साथ, क्यू के साथ, तो अगर हम पी का क्रॉस प्रोडक्ट करें क्यू के साथ तो इसी प्रोडक्ट को हम क्या बोलेंगे, Cartesian product of a set. अब यहां पर ए का किसके साथ हो जाएगा, अली के साथ। फिर ए का किसके साथ होगा, भानु के साथ। भाई जो ए है वो क्रॉस प्रोडक्ट में सभी के साथ क्रॉस प्रोडक्ट के साथ, अ, सेट बनाएगा, तो ए विनॉय हो जाएगा। अब यहाँ पर ए का ही होगा किसके साथ, चंद्रा के साथ। फिर ए का होगा किसके साथ, दिव्या के साथ। तो ऐसे करके ये सेट यहाँ पर हमें मिल जाएंगे। ये बात आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रही होगी। अब अगर हम देखें इसकी डेफिनेशन को, तो डेफिनेशन क्या बनेगी इसकी, ध्यान से समझना। जैसे अगर हम एक रिलेशंस की डेफिनेशन बनाएं तो रिलेशंस की डेफिनेशन क्या बनेगी, ध्यान से समझिएगा। जैसे यहां पर क्या लिखा है, Our relations are from a non-empty set A to a non-empty set B is a subset of the Cartesian product A cross B. बिल्कुल सही बात है। अगर किसी पर्टिकुलर ए सेट दिया है जो कि नॉन एम्प्टी है, जिसमें कुछ ना कुछ एलिमेंट्स हैं, नॉन एम्प्टी सेट में आपको इससे पहले वाले वीडियो में बता चुका हूं, मतलब यहां पर यह हुआ कि कुछ ना कुछ एलिमेंट्स उसके अंदर होंगे और वो रिलेशन बना रहा हो किसके साथ, बी के साथ, तो हम उसका क्रॉस प्रोडक्ट करके उसे दिखा सकते हैं। मतलब उसका जो सबसेट होगा उस सबसेट का, अ, जो CARTESIAN PRODUCT जो होगा वो ए क्रॉस बी होगा, बिल्कुल होगा। अब अगर हम बात करें यहां पर किसकी, इसके इमेज की, कि भाई इमेज क्या होगी, तो जैसा कि मैं आपको ऊपर बता चुका हूं कि यहां पर ए जो है, ए जो है वो किस, किससे रिलेट कर रहा है, अली से, तो कहीं ना कहीं ए की जो इमेज है वो अली हो जाएगा। क्या होगा भाई, ए की जो इमेज है वो कौन बनेगा, अली बनेगा। आपको बहुत अच्छे से ये बात समझ में आ रही होगी। ए की जो इमेज है वो कौन बनेगा, अली बनेगा, ठीक है। और बी की जो इमेज है वो कौन बनेगा, भानु बनेगा। अब अगर हम आगे देखें इसमें, तो IMAGE की डेफिनेशन क्या होगी? The subset is, the subset is derived by describing a relationship between the first element and the second element of the ordered pair in A cross B. The second element is called the image of the first element. बिल्कुल बहुत अच्छे से समझ पाए होंगे। जैसे अगर हम A की बात करें तो A जो है, अली जो है वो A की क्या है, IMAGE है। वैसे B की IMAGE कौन होगा, भानु होगा। बहुत अच्छे से आपको समझ में आ रहा होगा, B की IMAGE कौन होगा, भानु। अब लेकिन इसी में हम बात करते हैं DOMAIN की। भाई DOMAIN क्या होता है, तो DOMAIN की जो डेफिनेशन है उसे आप ध्यान से समझिएगा। जैसे अगर हम बात करें DOMAIN की, तो DOMAIN की डेफिनेशन बनेगी the set of all first elements of the ordered pair in a relation R from a set a A to a set B is called the domain of the relation R. ठीक है, तो आर जो है वो क्या दिखाता है, रियल नंबर को नहीं दिखाता, ध्यान रखना, ये दिखाता है किसको, रिलेशन को। यहाँ पर कैपिटल जो आर होगा वो रिलेशन को दिखाएगा। मतलब यहाँ पर जो सेट हमारे पास, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने ऊपर आपको जो एग्जांपल दिया था उसी के अगर हम बात करें यहाँ पर, तो यहाँ देखिए जो पी सेट है, तो पी सेट के अंदर जितने भी एलिमेंट हैं जिसकी IMAGE बन रही हो क्यू में, तो वो सारे एलिमेंट उसका DOMAIN कहलाते हैं। मतलब हम ऐसा कह सकते हैं कि यहाँ पर DOMAIN क्या होगा, सेट, सेट में अगर हम रखें इसको तो ए बी सी, ये पूरा जो पी सेट है ये पूरा का पूरा क्या, क्या बन जाएगा, इसका DOMAIN बन जाएगा। बहुत अच्छे से आपको यहाँ पर ये बात समझ में आई होगी। अब अगर हम देखें CODOMAIN क्या होता है और RANGE क्या होती है, तो सबसे पहले हम देखते हैं RANGE क्या है। तो आप एक बात बताइए, मैं बहुत बेस्ट एग्जांपल देता हूं आपको। जैसे पहले जो नेटवर्क प्रॉब्लम हुआ करती थी, अब तो नहीं होती है, बहुत बड़ी-बड़ी कंपनियां हमारे यहाँ इंडिया में काम कर रही हैं और बहुत ज़्यादा टावर, टावर बन चुके हैं, तो कहीं ना कहीं नेटवर्क की उतनी प्रॉब्लम नहीं होती। लेकिन पहले प्रॉब्लम होती थी तो हम कहाँ जाते थे, अपने छत पर जाते थे और वहाँ से हम नेटवर्क मिलाने की कोशिश करते थे। मान लीजिए वहाँ पर नेटवर्क आ गया छत पर जाने से, तो कहीं ना कहीं हम उसकी RANGE में आ गए हैं। इसका मीनिंग क्या निकलता है कि कहीं ना कहीं हम उसकी RANGE में आ गए हैं माय डियर एस्पिरेंट। तो वही चीज तो यहां पर है कि भाई ए की जो RANGE है वो कहां तक जा रही है, अली तक जा रही है, क्योंकि ए जो है पर्टिकुलर किसको दिखा रहा है, अली को दिखा रहा है। बी की जो RANGE है मतलब वो कहां तक जा रही है, भानु तक, ठीक है, भानु को दिखा रहा है, और साथ ही साथ विनोय तक भी जा रही है। भाई बी जो है पर्टिकुलर किसकी RANGE में है, विनोय की RANGE में भी है, ठीक है। तो वैसे ही सी जो है वो चंद्रा के, लेकिन दिव्या यहां पर RANGE में नहीं है किसी की भी। देखो यहां पर कोई भी एलिमेंट ऐसा नहीं है जिसमें यहां पर हम ऐसा कह सकें कि दिव्या उसकी RANGE में आ रही हो, मतलब डी यहां पर होता तो वो भी RANGE में आ जाती। तो क्लियर है आपको ये बात बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। अब लेकिन अगर हम बात करें RANGE में कौन कौन से एलिमेंट्स रहेंगे, तो अली रहेगा, भानु रहेगा, बिनॉय रहेगा और चंद्रा, वो ये सारे एलिमेंट्स RANGE हो जाएंगे किसकी, यहां पर सेट पी की। सेट पी में कौन है, ए B सी। क्लियर है। अब लेकिन हम बात करें CODOMAIN की, भाई CODOMAIN क्या होता है, तो CODOMAIN का सीधा मतलब है कि यहां पर जो पूरा सेट है क्यू, यही कहलाता है आपका CODOMAIN। क्लियर है भाई, पूरा सेट जो क्यू होगा यही कहलाएगा CODOMAIN। तो बहुत अच्छे से आपको ये बात समझ में आई होगी। लेकिन आगे अगर अपन देखें तो मैं आपको इसकी डेफिनेशन भी बता देता हूं। जैसे अगर हम CODOMAIN की बात करें तो CODOMAIN जो होगा the set of all, the set of all second element in a relation R from a set A to a set B is called the range of the relations R। ये बात आपको समझ में आ गई होगी। और साथ के साथ अगर अपन बात करें कि यहां पर relations R, the whole set V is called the codomain of the relation R। मतलब जो पूरा सेट है, ठीक है, वो पूरा का पूरा सेट जो होगा वो कहलाएगा यहां पर क्या, CODOMAIN। चलिए मैं इसको और अच्छे तरीके से आपको एक्सप्लेन कर देता हूं, आपको और बढ़िया एक एग्जाम्पल दे देता हूं, उससे आपको और ज्यादा क्लियर हो जाएगा। तो देखिएगा, अगर हम बात करें, ध्यान से समझिएगा, यहां पर थोड़ा ध्यान से समझिए, एक एग्जाम्पल और मैं आपको देता हूं। जैसे मान लीजिए यहां पर आपके पास जो एलिमेंट है, एक सेट लेते हैं हम यहां पर P, जिसमें हम एलिमेंट ले लेते हैं क्या, एक 9 एलिमेंट लिया मैंने, यहां पर एक 4 लिया और लिया मैंने यहां पर क्या 25, ठीक है। एक दूसरा सेट लिया मैंने यहां पर और उस सेट में मैंने एलिमेंट्स लिए 5, 3 और 2, 1 और माइनस टू और साथ के साथ माइनस थ्री और माइनस फाइव, ठीक है। इसके अंदर मैंने एलिमेंट ये ले ली। अभी ध्यान से समझिएगा, और ये सेट है हमारा क्यू, मैं लिख भी लेता हूं यहाँ पर। पी सेट जो है उसको मैं 9 4 25 ऐसे लिख सकता हूं और क्यू सेट को मैं यहां पर ऐसे लिख सकता हूं 5 3 2 1 माइनस टू माइनस थ्री और माइनस फाइव। अच्छे से आपको समझ में आ रहा होगा। अब अगर हम बात करें तो देखिएगा कहीं ना कहीं कंडीशन क्या बन रही है, पहले वो आप ध्यान से देखिए। जो आपको यहां पर एलिमेंट्स दिख रहे हैं उन एलिमेंट्स में कंडीशन ये बन रही है कि यहां पर ये जो 9 है वो यहां पर 3 का स्क्वायर है, है कि नहीं है भाई। जो 9 है यहां पर पी सेट में वो किसका स्क्वायर है, 3 का स्क्वायर है। और माइनस थ्री का भी यदि आप स्क्वायर करते हो तो वो भी क्या मिलेगा आपको, पॉजिटिव 9 मिलेगा। अरे जब आप माइनस थ्री का स्क्वायर करेंगे ना तो माइनस थ्री का दो बार मल्टीप्लाई करेंगे तो मल्टीप्लाई करने पर आपको क्या मिलेगा, प्लस का 9 मिलेगा। बिल्कुल बेसिक से चीजें हम आपको बता रहे हैं। अभी यहाँ पर क्या होगा, जैसे सेम चीज यहाँ पर भी भाई 2 का स्क्वायर करोगे तो यहाँ पर क्या मिलेगा 4, ऐसे माइनस, माइनस टू का भी आप स्क्वायर करोगे तो आपको क्या मिलेगा यहाँ पर 4, ऐसे ही आप माइनस थ्री का स्क्वायर करोगे तो 9 मिल जाएगा, और यदि आप माइनस फाइव का स्क्वायर करोगे तो 25 मिलेगा, और 5 का करोगे तब भी आपको 25 मिल जाएगा। इसका मीनिंग ये निकला कि यहाँ पर जो P सेट है ये सेट कहीं ना कहीं इस Q सेट से रिलेटेड है, लेकिन सभी एलिमेंट्स नहीं है। आप क्या देख रहे हैं कि अगर आप वन का स्क्वायर करें तो यहाँ पर कोई भी एलिमेंट ऐसा नहीं है जो इस वन से रिलेटेड हो। तो इसका मीनिंग क्या निकला? इसका मीनिंग ये निकला, अगर मैं आपसे पूछूँ कि इसमें इसका DOMAIN क्या होगा, जैसे एक एक पॉइंट करके मैं आपसे पूछता जाता हूं। जैसे मान लीजिए ये जो नाइन है वो किससे रिलेटेड है, देखो इसकी IMAGE क्या बन रही होगी, थ्री बन रही होगी। यहाँ पर माइनस थ्री भी इसकी IMAGE बन रही होगी, बिल्कुल बन रही होगी। यहाँ पर अगर हम बात करें जो यहाँ पर फोर की जो IMAGE क्या बन रही होगी, टू बन रही होगी। फोर की यहाँ पर IMAGE क्या बन रही होगी, माइनस टू बन रही होगी। अगर हम फाइव की बात करें तो फाइव की IMAGE यहाँ पर क्या बन रही होगी, यहाँ पर ट्वेंटी फाइव की IMAGE क्या बन रही होगी, फाइव बन रही होगी। और ट्वेंटी फाइव की यहाँ पर माइनस फाइव भी एक IMAGE बन रही होगी। ठीक है, ये बात आपको समझ में आ गई होगी। अब मैं आपसे पूछूं कि भाई इसका DOMAIN क्या है, आपको समझ में आएगा। अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई DOMAIN क्या है, तो DOMAIN आप कहेंगे, मैंने आपको अभी बताया है उसकी डेफिनेशन से कि नाइन फोर ट्वेंटी फाइव, जो P का जो जितने भी एलिमेंट्स होंगे वो सब उसके DOMAIN कहलाएंगे। नाइन फोर और ट्वेंटी फाइव ये सभी एलिमेंट्स क्या हैं, इसके DOMAIN हैंगे। अब अगर मैं आपसे पूछूं इसी में क्या RANGE, कि भाई RANGE क्या है, तो आप बताइए RANGE क्या होगी यहां पर इस रिलेशन की, तो RANGE क्या बनेगी। तो मैंने आपको बताया है कि RANGE का मतलब सिर्फ और सिर्फ ये है कि जो एलिमेंट्स यहाँ पर सेट Q से रिलेटेड हैं वो सारे एलिमेंट्स इसकी RANGE बनाएंगे, और जो नहीं है रिलेटेड वो उसकी RANGE में नहीं आएंगे। जैसे फाइव की RANGE में क्या आ रहा है ट्वेंटी फाइव, नाइन की RANGE में क्या हो जाएगा थ्री और थ्री, माइनस थ्री और थ्री हो जाएगा, फोर में टू और माइनस टू हो जाएगा। आ रहा होगा आपको समझ में। तो अगर हम बात करें RANGE की, RANGE की अगर हम बात करें तो RANGE में यहां पर कौन कौन से एलिमेंट होंगे, फाइव होगा, थ्री होगा, टू होगा, लेकिन वन नहीं होगा। वन क्यों नहीं है मैं आपको बता चुका हूं, क्योंकि वो कहीं ना कहीं ये जो एलिमेंट्स हैं उनसे रिलेट नहीं है। फिर क्या होगा, माइनस टू होगा, माइनस थ्री होगा और माइनस फाइव होगा। तो ये सारे एलिमेंट्स जो हैं वो इसके RANGE में आ जाएंगे। क्लियर है आप सभी को। अब अगर हम बात करें यहाँ पर इन सब एलिमेंट्स में वन हटा दिया जाएगा क्योंकि वो उससे रिलेट नहीं है। और अगर हम CODOMAIN की बात करें कि भाई CODOMAIN क्या होगा, तो CODOMAIN की अगर हम बात करें तो ये पूरा सेट जो Q है, Q पूरा सेट, ठीक है, विथ वन, पूरा सेट Q जो है वो कहलाएगा आपका क्या, CODOMAIN कहलाएगा। तो इससे आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पर आज के इस वीडियो में मैंने आपको कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स बताए हैं और इन बेसिक कॉन्सेप्ट से आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अगर हम इसका एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं तो और अच्छे से आपको ये बात समझ में आ जाएगी। जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पर एक एग्जाम्पल और लिया और उसको हमें सॉल्व करना है। क्वेश्चन में आपको दे रखा है, क्वेश्चन में यहाँ पर दिया है, एक बढ़िया सा एग्जाम्पल लेते हैं। क्वेश्चन में आपको दिया है Let A is equals to 1 2 3 4 5 6, ये आपको दिया है। और यहां पर जो रिलेशन दिया है, define a, define a relation, relation define करना है R from, R from A to A by R is equals to दिया है तुम्हें X Y such that set of all Y is equals to X plus one, ठीक है, ये आपको दिया है। अब यहां पर अगर आप इससे वैल्यूज निकालें तो देखिएगा सेट में तो 1 2 3 4 5 6 ही एलिमेंट रहेंगे, और यहां पर y जो है वो किस प्रकार x से रिलेट है कि जब आप x में 1 प्लस करते हो तब आपको y मिलता है। तो अगर हम एक सेट की बात करें तो एक सेट में हम वैल्यू पुट कैसे करते हैं, मतलब कैसे हम निकालते हैं, वो ध्यान से समझिए। जैसे मान लीजिए यहाँ पर इस सेट में जो वैल्यू 1 लिखी हुई है, इस 1 को मैं यहाँ पर पुट करूं, जैसे y इक्वल्स टू तुम्हें क्या दे रखा है, x प्लस वन। अगर मैं यहाँ पर 1 को पुट करूं, ठीक है, x की प्लेस पर, ठीक है, x की वैल्यू क्या ली मैंने यहाँ पर 1, और x की प्लेस पर मैं 1 पुट करूं तो मुझे y की वैल्यू क्या मिलेगी, 2 मिलेगी। तो एक ग्रुप ये बन गया। दूसरा ग्रुप, अगर मैं x की प्लेस पर यहाँ पर 2 पुट करता हूँ, अगर मैं x की प्लेस पर मैं यहाँ पर 2 पुट करता हूँ तो y की वैल्यू क्या मिलेगी मुझे, 3। और अगर मैं 3 पुट करूँ तो क्या मिलेगी फिर मुझे y की वैल्यू 4, 4 पुट करूँ तो y की वैल्यू 5 मिलेगी, 5 पुट करा तो यहाँ पर वैल्यू मुझे 6 मिलेगी। लेकिन आप यहाँ पर एक चीज़ अच्छे से समझ लीजिएगा कि ये जो रिलेशंस हैं, ये जो आर आपको मिला है, ये इससे 6 से एबव नहीं जा सकता, क्योंकि इसकी जो वैल्यू है वो 1 और 6 के बीच में जो वैल्यूज आ रही होंगी और इनके साथ 1 और 6 की जो वैल्यू, 1 और 6 को लेकर साथ में जो वैल्यू आ रही होंगी, वही यहाँ पर इस सेट का रिलेशन होगा। तो ये बात आपको समझ में आई होगी। अब आगे चलते हैं, तो आगे अगर हम बढ़े तो इसमें अगर आपसे ये पूछा जाए कि इसका जो एरो डायग्राम है वो बनाओ, तो एरो डायग्राम इसका कैसे बनेगा, ध्यान से समझिए। अगर हम इसका एरो डायग्राम बनाते हैं तो देखिएगा कि यहाँ पर 1 2 3 4 5 6 ये वैल्यू है, ठीक है। और दूसरा जो सेट है हमारे पास उसमें भी जो वैल्यू मिली हमें वो 1 2 3 4 5 6 तक ही वैल्यू जाएंगी, इससे आगे तो जाएंगे नहीं क्योंकि पहले ही उस क्वेश्चन में बोल रखा है। लेकिन अगर हम इसकी इमेज की बात करें, जब हम 1 रखते हैं तो हमें क्या मिलता है, 2। जब हम 1 रखते हैं तो हमें क्या मिलता है, 2, ठीक है। जब हम 2 रखते हैं तो क्या मिलता है हमें, 3। जब 3 रखते हैं तो हमें क्या मिलता है, 4। 4 रखें तो 5 और 5 रखें तो 6, ठीक है। तो आपको ये समझ में आ रहा है कि यहाँ पर जो दूसरा सेट है, सेकंड सेट जो है, उसमें जो 1 एलिमेंट है वो किसी भी यहाँ पर एलिमेंट की इमेज नहीं बन रहा। तो यहाँ पर ये बात आपको क्लियर होगी।
अब लेकिन अगर हम इसके बात करें DOMAIN की, आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि भाई इसका DOMAIN बताइए, तो इसका DOMAIN क्या होगा, इसके बारे में बात करते हैं। तो DOMAIN में मैंने आपको बताया है कि पूरा सेट, पूरा सेट जो है यहाँ पर जो आपको दिखाई दे रहा है ये पूरा सेट यहाँ पर DOMAIN बनेगा, लेकिन जिसकी IMAGE बन रही होगी वही यहाँ पर आएगा। ठीक है, ये चीज ध्यान रखना। अब कई स्टूडेंट यहाँ पर गलती ये कर देंगे कि DOMAIN में सिक्स को भी लिख देंगे, जो कि यहाँ पर गलत होगा, क्योंकि जितने, जितने एलिमेंट्स जो हैं जिनकी IMAGE बन रही है दूसरे सेट में वही एलिमेंट DOMAIN कहलाएंगे। तो यहाँ पर वन होगा, टू होगा, थ्री होगा, फोर होगा और फाइव होगा। क्लियर है? ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। अब बात करें हम RANGE की, तो RANGE क्या बनेगा? तो RANGE की बात अगर हम करें तो RANGE यहाँ पर होगी क्या भाई, इसकी RANGE में कौन कौन से, जैसे वन टू थ्री फोर फाइव तक जो है इनकी RANGE में कौन कौन से एलिमेंट आ रहा है यहाँ पर, तो वो है कौन कौन, टू है, थ्री है, फोर है, फाइव है, सिक्स है। ठीक है, फिर अगर हम आगे देखें CODOMAIN, तो CODOMAIN तो मैं आपको बता ही चुका हूं कि पूरा पूरा कंप्लीट सेट जो होगा वो आपका CODOMAIN के अंदर आएगा। जैसे देखिएगा यहां पर अगर हम बात करें CODOMAIN की, तो यहां पर पूरा सेट जो है वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, ये पूरा सेट जो है वो CODOMAIN बनाएगा। अच्छा, यहां पर एक बात और आपको पता चल रही है, वो ये है कि जो यहां पर RANGE होती है, ये RANGE हमेशा CODOMAIN की यहां पर सबसेट होती है। ठीक है, मतलब आप जब RANGE के एलिमेंट्स देखेंगे वो CODOMAIN में आपको मिल जाएंगे। ठीक है, तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं कि ये इसका सबसेट होती है। तो ये बात आपको क्लियर हो गई होगी। अब यहां तक आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। ऐसे ही आप रेगुलर वीडियोस को फॉलो करते रहिए। आगे से आपको जो भी 12th के जितने भी चैप्टर्स हैं वो सभी के सभी BHARAT EDUCATION के चैनल पर मिल जाएंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो और आपको लगता है कि आगे आपको BHARAT EDUCATION से फायदा होगा और इसी तरीके से वीडियोस मिलते रहे, और पर्टिकुलर किसी टॉपिक पर भी आप वीडियो चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। तो लाइक और शेयर करना मत भूलना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, बिल्कुल प्रैक्टिकली पढ़ेंगे। और साथ के साथ अगर आपको कोई डाउट आता है तो व्हाट्सएप नंबर मैं आपको बता चुका हूँ nine seven five three eight six four eight three zero पर आप मुझे अपना डाउट भेज दीजिए। विद इन आवर मैं आपको आपका आंसर जरूर करूंगा। तो आज के लिए इतना ही, thank you very much.